गाइस, फिल्मों में तो हमने कई सिंघम पुलिस वाले देखे हैं, लेकिन क्या आपने कभी रियल लाइफ में एक सिंघम पुलिस वाला देखा है? चलिए हम आज इस वीडियो में आपको एक रियल सिंघम पुलिस वाले से मिलवाते हैं। ये रियल सिंघम पुलिस वाला एक ips अफसर रह चुका है और लोग सच में उन्हें प्यार से सिंघम अन्ना के नाम से बुलाते हैं। उन्हें देखकर बड़े-बड़े बदमाशों के पसीने छूट जाते हैं। कौन है ये ऑफिसर, चलिए जान। दरअसल ये है तमिलनाडु में रहने वाले के अन्नामलाई, जिन्होंने आठ साल तक एक ips के तौर पे काम किया। उन्होंने अपने कार्यकाल में इतना बेहतरीन काम किया कि कई बदमाश उनके नाम तक से कांपने लगते थे। इलीगल ड्रग को बैन करना, इलीगल गुटखा और दारू को बंद कराने जैसे कामों की वजह से वो काफी सुर्खियों में रहे थे। दो हज़ार उन्नीस में रिटायरमेंट लेने के बाद उन्होंने तमिलनाडु से एक नेशनल पॉलिटिकल पार्टी ज्वाइन की और एक यंग नेशनलिस्ट लीडर के तौर पे यंग जनरेशन में नेशनलिज्म की स्पिरिट को जगाने का आज वो काम कर रहे हैं। साथ ही उन्होंने कुरान और हदीस पर भी काफी ज्यादा रिसर्च की है। उनके मुताबिक एक्सट्रीम आइडियोलॉजी इस्लामिक टेररिज्म को जन्म देती है। यही नहीं, तमिलनाडु के लोग और कई लीडर उन्हें तमिलनाडु के फ्यूचर लीडर और सीएम के तौर पर देखते हैं। गाइस, के अन्नामलाई के राष्ट्रवादी स्पिरिट के लिए हम उन्हें प्रणाम करते हैं। जानी ना तलवार की धार से ना गोलियों की बौछार से, बंदा डरता है तो परवरदिगार से। गाइस, मैं तो डायलॉग अच्छे से नहीं बोल पाया, लेकिन ये डायलॉग आपने जरूर मशहूर एक्टर Rajkumar जी के मुंह से सुना होगा। लेकिन अगर मैं आपसे कहूं कि Rajkumar जी के कुछ डायलॉग उन्होंने नहीं बल्कि मशहूर कॉमेडी एक्टर जॉनी लीवर ने बोले थे, तो आप क्या कहेंगे? चलिए जानते हैं इसके पीछे का सच। दरअसल जवाब फिल्म की शूटिंग के दौरान ही Rajkumar जी को पता चला कि उन्हें थ्रोट कैंसर हो गया है, लेकिन उन्होंने बिना किसी को बताए शूटिंग जारी रखी। फिल्म की शूटिंग पूरे होने के बाद जब डबिंग की बारी आई तो फिल्म के प्रोड्यूसर केसी शर्मा को पता चला कि Rajkumar की आवाज पहले जैसी दमदार नहीं निकल पा रही है। जब उन्होंने इस बारे में Rajkumar जी से बात की तो Rajkumar जी ने बताया कि उन्हें थ्रोट कैंसर हो चुका है, जिसकी वजह से वो अपनी दमदार आवाज को खो चुके हैं। इसके बाद केसी शर्मा काफी परेशान हो गए, लेकिन वो कहते हैं ना कि जहां चाह वहां राह। उन दिनों जॉनी लीवर बड़े-बड़े सुपरस्टार की मिमिक्री करने के लिए काफी मशहूर हुआ करते थे। यही नहीं, वो Rajkumar की मिमिक्री भी हूबहू कर दिया करते थे। बस फिर क्या था, जॉनी लीवर को फिल्म की डबिंग के लिए बुलाया गया। और आपको ये जानकर हैरानी होगी कि साल उन्नीस सौ पचानवे में हिट हुई जवाब फिल्म में एक भी डायलॉग Rajkumar साहब की आवाज में नहीं था, बल्कि उनकी जगह पर जॉनी लीवर की आवाज को इस्तेमाल किया गया था। और दुख की बात यह है कि कुछ दिनों बाद ही Rajkumar साहब की थ्रोट कैंसर की वजह से मौत हो गई थी और बॉलीवुड ने अपना एक बेहतरीन सितारा खो दिया था। गाइस, Rajkumar साहब की दमदार आवाज के लिए एक हाथ तो बनता है। हनुमान जी ब्रह्मचारी थे, ये तो हम जानते हैं, पर क्या आपको यह पता है कि हनुमान जी का विवाह भी हुआ था? पर हनुमान जी का विवाह किससे हुआ और कैसे हुआ, और उसके बावजूद भी वो ब्रह्मचारी कैसे थे? दरअसल हनुमान जी के गुरु थे सूर्यदेव, जिन्हें नौ दिव्य विद्याओं का ज्ञान था और वही दिव्य विद्याएं हनुमान जी भी पाना चाहते थे। और नौ विद्याओं में से सूर्यदेव ने हनुमान जी को पांच विद्याएं दे दी थी, लेकिन चार विद्याओं को पाने के लिए उन्हें विवाह करना जरूरी था।
इसी वजह से हनुमान जी की शादी सूर्य देव की पुत्री देवी सुवर्चला से की गई थी। पर विवाह के बावजूद भी हनुमान जी ने अपना ब्रह्मचर्य जीवन नहीं छोड़ा था, क्योंकि देवी सुवर्चला जी का जन्म हनुमान जी के ज्ञान प्राप्ति के लिए ही हुआ था, जिसके पूरा होते ही देवी घोर तपस्या में चली गई थी। और आज भी तेलंगाना में एकमात्र ऐसा मंदिर है जहां हनुमान जी और देवी सुवर्चला की एक साथ पूजा की जाती है। और यहां पर ऐसी मान्यता भी है कि जितने भी विवाहित लोग यहां पर पूजा करने आते हैं उनका रिश्ता बहुत मजबूत हो जाता है। वैसे गाइस, क्या आपको इसके पहले तक हनुमान जी के विवाह की ये बात पता थी? और अगर नहीं तो कमेंट सेक्शन में जरूर लिखेगा।